गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, हमारा जो पाठ है वो ख़त्म हो चुका है। आज हमारी आगे की एक्सरसाइज शुरू हो रही है। तो सभी बच्चे जिनके पास किताबें हैं वो अपनी किताबों में करेंगे और जिनके पास नोटबुक है वो अपनी नोटबुक में करेंगे, ठीक है? लेकिन साफ़ सुथरा काम करना है। अगर आप अपनी काम किताब में भी कर रहे हो तो भी आपको बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग में वो अपना काम कंप्लीट करना है, ठीक है बच्चों? कोई भी कटापिटी नहीं करेगा और पेन से तो कोई खास कर नहीं लिखेगा, ठीक है? तो अब चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। तुम क्या करते हो जब तुम्हारे पालतू जानवर को भूख लगती है? तो बच्चों क्या करते हो आप लोग, बताओ मुझे। हाँ, हम बिस्किट या मांस खाने को देते हैं, ठीक है, जिनसे उनकी भूख मिट जाती है। अब अगर गर्मी या ठंड लगती है तो फिर हम क्या करते हैं जानवरों के साथ? ठंड में हम कंबल में लपेट देते हैं और गर्मी में हम क्या कर देते हैं, नहला देते हैं, ठीक है बच्चों। अब अगर क्या कोई परेशान करता है, कोई आपके जानवर को परेशान करता है तो आप क्या करोगे? उसको मना करोगे। तो उसको क्या करती हूँ मैं? उसको मना करती हूँ। चोट लगती है तब क्या करोगे? जब आपको चोट लगती है आप कहाँ जाते हो? डॉक्टर के पास जाते हो ना। तो वैसे ही जानवरों के भी डॉक्टर होते हैं, तो हम कहाँ जाएंगे? जानवरों के डॉक्टर के पास ले जाती हूँ, ठीक है बच्चों, समझ में आया? तो साफ सुंदर हैंडराइटिंग में सब करेंगे और देख देख के कोई गलत नहीं लिखेगा, जैसा लिखा है वैसा ही लिखेंगे आप लोग भी, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हम कुछ जानवरों को पालते हैं, उनकी देखभाल भी करते हैं। तालिका में कुछ जानवर के नाम हैं जिन्हें पाला जाता है, तालिका को पूरा करो, ठीक है बच्चों। मतलब आपको ये टेबल दिया हुआ है, इसमें आपको भरना है कि जानवर का नाम लिखा हुआ है और इन्हें क्यों पालते हैं ये लिखा हुआ है। किसी किसी में जानवर का नाम नहीं लिखा, इन्हें क्यों पालते हैं लिखा हुआ है, तो आपको वो चीज़ भरनी है जो चीज़ खाली दिख रही है आपको, ठीक है। अब जैसे कुत्ता लिखा हुआ है, कुत्ता क्या है? जानवर का नाम है। अब हम कुत्ते को क्यों पालते हैं? घर की रखवाली करने के लिए पालते हैं, ठीक है बच्चों। अब दूसरे में क्या दे लिखा है कि दूध देती है, तो कौन दूध देती है? गाय दूध देती है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्या दे रखा है? गाड़ी खींचता है। कौन गाड़ी खींचता है? घोड़ा गाड़ी खींचता है।
नेक्स्ट क्या दे रखा है? बैल खेत जोतता है। नेक्स्ट क्या दे रखा है? मुर्गी। मुर्गी क्या करती है? अंडे देती है। नेक्स्ट क्या है? मछली खाने या बेचने के लिए होती है, ठीक है। इसको हम पालते हैं, उसके बाद या तो हम खाते हैं इसको मछली को, या फिर हम मछलियों को बेचते भी हैं। नेक्स्ट क्या दे रखा है? प्यारा या प्यारी लगती है। तो बच्चों हम तोता पालते हैं, तोता को तो खाएँगे ही नहीं, तो तोता को हम पालते हैं क्योंकि हमें बहुत प्यारा लगता है, ठीक है। दूसरा क्या दे रखा है? मधुमक्खी। मधुमक्खी से हमें क्या मिलता है? शहद मिलता है, ठीक है बच्चों। तो अब अगला क्या दे रखा है बच्चों आपको? पक्षियों का प्याऊ। प्याऊ क्या होता है बच्चों? मिट्टी का एक चौड़े मुंह का बर्तन लो और बर्तन को रस्सी से बांधकर लटकाओ, जैसा चित्र में दिखाया गया है। अब उस बर्तन में पानी डालकर उसे किसी पेड़ की शाखा पर या घर के बाहर किसी खूंटी पर टांग दो और उसमें रोज पानी भरो। देखो पानी पीने के लिए कौन-कौन से पक्षी वहाँ आते हैं। ठीक है बच्चों, तो आपको समझ में आ गया कि प्याऊ कैसे बनाना है पक्षियों के लिए। तो आप लोग भी करना, अगर आप लोग के पास मिट्टी का बर्तन होगा ना तो आप लोग भी ऐसे ही प्याऊ बनाना, ठीक है। अब चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। क्या लिखा हुआ है इसमें कि पानी की ज़रूरत हमें भी है और जानवरों को भी। ऐसी ही कुछ चीज और चीज़ें हैं जिन्हें हम और जानवर दोनों ही इस्तेमाल करते हैं। ऐसी किन्हीं तीन चीज़ों के नाम लिखो जिन्हें जानवर भी और हम भी दोनों ही इस्तेमाल करते हैं। तो कौन-कौन सी चीज़ है बच्चों? हवा है, खाना है जो हम खाते हैं, जैसे भोजन जो भी कर रहे हैं हम वो उनका, और घर जिसकी ज़रूरत हमें भी है और जानवरों को भी है। ठीक है बच्चों, तुमने शायद भोजन भी अपनी सूची में शामिल किया होगा।
तुम जानते ही हो कि हमारा भोजन कितनी अलग अलग तरह का है। इसी तरीके से जानवरों का भोजन भी अलग अलग तरह का होता है। ठीक है बच्चों, तो आपको ये जो काम है अपनी किताब में ही करना है और बहुत ही सुंदर हैंडराइटिंग में करना है और साफ़ सुथरा काम करना है, ऐसा नहीं कि कोई गंदा गंदा काम करेगा। ठीक है, ओके, बाय बच्चों।